नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम एक Ms plate का वेट कैसे निकालते हैं वो देखेंगे। दोस्तों आपने देखा ही होगा कि इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा मात्रा में Ms plate का यूज़ किया जाता है, तो हमें इंडस्ट्री में एंट्री मारने से पहले अपना ये टॉपिक भी क्लियर कर लेना चाहिए। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। 500 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो हम इसको डिटेल में समझेंगे और लास्ट में मैं आपको वेट निकालने की शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा। दोस्तों वेट का फॉर्मूला होता है वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, यानी Ms plate का वेट निकालने के लिए हमें दो चीज़ों का पता होना चाहिए। एक तो Ms plate का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं और दूसरा जिस मेटल की वो प्लेट बनी हुई है उसकी हमको डेंसिटी पता होनी चाहिए। यहाँ पे उसका मेटल है Mild Steel, यानी हमको स्टील की डेंसिटी का पता होना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम उस प्लेट का वॉल्यूम निकालेंगे। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है length into width into height, यानी उसकी थिकनेस। और साइज दोस्तों हमने लिया है 2.5 मीटर इंटू 1.25 मीटर इंटू 5 mm। दोस्तों जो इंडस्ट्री में मोस्टली प्लेट का साइज आता है वो 2.5 मीटर इंटू सवा मीटर का आता है, यानी 2.5 मीटर लंबा होता है और सवा मीटर चौड़ा होता है। और थिकनेस दोस्तों हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मंगाते हैं। तो हमने यही स्टैंडर्ड साइज लिया है, यानी 2.5 मीटर उसकी लंबाई है, 1.25 मीटर उसकी चौड़ाई है और 5 mm उसकी थिकनेस यानी उसकी मोटाई है। और दोस्तों हम इसको एक ही यूनिट में रखेंगे, यानी ये जो थिकनेस है 5 mm, इसको भी हम मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो 5 को 1000 से डिवाइड करने के बाद हमारे पास जो वैल्यू आएगी तो वो मीटर में होगी, यानी 0.005 उसकी थिकनेस हो जाएगी। तो अभी दोस्तों हमको क्या करना है, इन तीनों को मल्टीप्लाई, यानी 2.5 को मल्टीप्लाई करना है 1.25 से और इसको मल्टीप्लाई करना है 0.005 से। तो इसको मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास आ जाएगा 0.0156। तो दोस्तों ये हमारे पास उस प्लेट का वॉल्यूम आ गया 0.0156 मीटर क्यूब। तो अभी जो वेट का फॉर्मूला था वो था वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, यानी अभी हमको स्टील की डेंसिटी पता होनी चाहिए। तो स्टील की जो डेंसिटी होती है वो होती है 7850 केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। तो हमने क्या करना है, 0.0156 को मल्टीप्लाई करना है 7850 के साथ। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास उस प्लेट का वेट आ जाएगा 122.65 केजी। तो दोस्तों ऐसे हम इस Ms plate का वेट निकाल सकते हैं, यानी 2.5 मीटर इंटू सवा मीटर इंटू 5 mm मोटी प्लेट का जो वेट होता है वो होगा 122.65 केजी। दोस्तों ये तो देखा हमने डिटेल में, इसको शॉर्ट में कैसे निकालते हैं वो देख लेते हैं। इसी साइज को हम दोस्तों आगे लेके चलते हैं। तो हमने क्या करना है, 2.5 को मल्टीप्लाई करना है 1.25 के साथ, उसको मल्टीप्लाई करना है उसकी थिकनेस यानी 0.005 के साथ और मल्टीप्लाई कर देना है 7850 के साथ। तो हमारे पास उसका वेट आ जाएगा एक सौ बाईस पॉइंट पैंसठ के जी। और एक और तरीके से आप निकाल सकते हैं, 2.5 को मल्टीप्लाई करना है 1.25 के साथ, इसको मल्टीप्लाई करना है 5 mm के साथ, यानी यहाँ पे हमने मीटर में कन्वर्ट नहीं किया, 5 mm लिया, और इसको मल्टीप्लाई करना है 7.85 के साथ। तो दोस्तों हमारे पास इसका वेट आ जाएगा एक सौ बाईस पॉइंट पैंसठ के जी। तो दोस्तों ऐसे आप इंडस्ट्री में किसी भी साइज की Ms plate का वेट निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.